congress के जिन छह विधायकों को हरियाणा पुलिस लेकर के पहुंची थी पंचकुला के अंदर, वो छह विधायक अब हेलीकॉप्टर से वापस पहुंच रहे हैं हिमाचल प्रदेश में। और आंकड़े ये बता रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में congress की सरकार फिलहाल इस वक्त तक सुरक्षित है। सरकार के ऊपर जो खतरे के बादल मंडरा रहे थे, आंकड़े ये बता रहे हैं कि सरकार पर अभी कोई संकट नहीं है और हेलीकॉप्टर से वो छह के छह विधायक वापस लौट रहे हैं। तो यानी ये कहें कि BJP ने जो दाव चला था, BJP ने जो पैंतरा चला था विधायकों को लेकर के आकर के सरकार को गिराने का, वो धराशायी हो गया। और जिस तरह से BJP यहां पर विधायकों की बाड़ाबंदी करके और विधायकों को लाने की कोशिश कर रही थी, अब यही विधायक वापस लौट जाएंगे तो फिर क्या होगा। यह तस्वीर जो है वो एएनआई की तरफ से अभी अभी कुछ देर पहले ट्वीट की गई है और एएनआई ने दस बजकर के सैंतीस मिनट पर यह तस्वीर ट्वीट करते हुए लिखा है कि हिमाचल प्रदेश के विधायकों ने हेलीकॉप्टर से, हेलीकॉप्टर में पंचकुला से उड़ान भरी। तो हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के जो विधायक थे, छह विधायक जो आ गए थे पंचकुला में, हरियाणा पुलिस लेकर के आई थी जिनको, या यूं कहें कि हरियाणा पुलिस की अगुवाई में आए थे जो, वो अब वापस लौट रहे हैं। और आंकड़े मैं आपके सामने रखता हूं ताकि तस्वीर जो है साफ हो जाए। आंकड़े देखिए आप, आंकड़े जो विधानसभा का जो स्थिति है, ओरिजिनल स्थिति है हिमाचल प्रदेश की, वो पहले आप देख लीजिए। हिमाचल प्रदेश में कुल सीटें हैं अड़सठ सीटें, बहुमत के लिए चाहिए पैंतीस सीटें। congress के पास में इस वक्त में जब चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव के नतीजे आए तो चालीस विधायक थे, BJP के पास में पच्चीस विधायक थे और निर्दलीय तीन विधायक। तो इस तरह से अड़सठ विधायक, अड़सठ में से पैंतीस का बहुमत चाहिए और congress के पास में मजबूती के साथ में चालीस विधायकों की एक सरकार चल रही थी, पूर्ण बहुमत की सरकार, कहीं से कोई खतरा नहीं, बहुमत से भी पांच विधायक ज्यादा। लेकिन अब छह विधायक क्रॉस वोटिंग कर गए और छह विधायक क्रॉस वोटिंग कर गए तो उनकी स्थिति क्या हो जाती है वो मैं आपको दिखाता हूं। अब ये जो छह विधायक जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की, जिसकी वजह से चुनाव जो है फंस गया, अगर ये छह विधायकों को अयोग्य करार कर देती है congress, छह विधायकों की अगर क्रॉस वोटिंग में सदस्यता चली जाती है तो स्थिति क्या होती है जरा वो देखिए। अगर congress इन छह विधायकों को अयोग्य करार करने के लिए स्पीकर को कहती है कि इन्होंने क्रॉस वोटिंग की है तो इनको अयोग्य करार कर दिया जाए, इनकी सदस्यता ले ली जाए, तो उस स्थिति के अंदर जो है वो क्या आंकड़े होते हैं वो जरा देखिए। कुल सीट अभी अड़सठ हैं, लेकिन छह विधायकों को अगर घटा देंगे, छह विधायकों की सदस्यता चली जाती है तो कुल सीट बचेंगी बासठ सीटें।
बहुमत के लिए अभी का आंकड़ा अड़सठ के हिसाब से 35 का है, लेकिन छह विधायकों को अगर अयोग्य करार दे दिया गया तो फिर आंकड़ा बच जाएगा बहुमत का 32। कांग्रेस के पास में अभी 40 विधायक हैं, छह विधायकों को निकाल दीजिए तो कांग्रेस के पास में विधायक बचेंगे बत्तीस, चौंतीस, चौंतीस विधायक बचेंगे। यानी बहुमत का जो आंकड़ा है 32 का, उससे भी दो विधायक ज्यादा कांग्रेस के पास में फिलहाल हैं। तो यानी यह कह सकते हैं कि कांग्रेस का घर अभी भी सुरक्षित है, अभी तक लेकिन सुरक्षित है। अब अगर आगे और बड़े लेवल पर कोई खेल होता है तो फिर कहा नहीं जा सकता। और एक गणित मैं आपको और बता दूं, अगर दल बदलू कानून लागू नहीं करवाना है और इन छह विधायकों को भी अयोग्य होने से बचाना है और BJP को अपनी सरकार को बनाना है, तो फिर दो तिहाई विधायकों को तोड़ करके लाना होगा। यानी कुल कांग्रेस के तेरह विधायक तोड़ करके लेकर के आने होंगे। और अगर कांग्रेस के तेरह विधायक टूट करके आ जाते हैं तो फिर आप ये समझिए कि कांग्रेस की वहां पर जो है वो सरकार गिर जाएगी और BJP की सरकार बन जाएगी। या फिर दो तिहाई से ज्यादा विधायक वहां से टूट करके आ जाए, अपना एक नया दल बना ले और नई पार्टी बना करके उनको BJP बाहर से समर्थन दे दे, या BJP उस सरकार के अंदर शामिल हो जाए, तो भी कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी। लेकिन कल पूरा खेल कैसे हुआ, राज्यसभा चुनाव के अंदर पूरा खेल कैसे हुआ, उसकी उस चीज को भी जरा समझ लीजिए। राज्यसभा चुनाव अभिषेक मनु सिंघवी जो कांग्रेस के नेता भी हैं, जिनको कांग्रेस राज्यसभा भेजना चाह रही थी, जो सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील हैं और जिन्होंने rahul gandhi की सदस्यता वापस दिलवाई। rahul gandhi की सदस्यता चली गई थी modi सरनेम के मामले में, और अभिषेक मनु सिंघवी ने उस केस की पैरवी की सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और सुप्रीम कोर्ट ने आखिरकार rahul gandhi की सदस्यता को बहाल किया, दोबारा से सांसद बने rahul gandhi. तो उस केस की पैरवी अभिषेक मनु सिंघवी कर रहे थे, लेकिन खुद की सदस्यता नहीं बना पाए, खुद जो है वो सांसद नहीं बन पाए अभिषेक मनु सिंघवी। तो एक बड़ा नाम है अभिषेक मनु सिंघवी, कांग्रेस पार्टी के तमाम पेचीदा मामलों के अंदर कांग्रेस की पैरवी करते हैं, और इनका मुकाबला था हर्ष महाजन से, जो कि पूर्व के कांग्रेस नेता है लेकिन अभी BJP के अंदर है। तो इनका मुकाबला हर्ष महाजन से था, और ये आंकड़े आप देखिए किस तरह से मामला टाई हो गया। BJP के पास में कुल विधायक उन BJP के खुद के थे 25 विधायक, कांग्रेस के विधायक जो क्रॉस वोटिंग करके आ गए इस तरफ वो 6 विधायक क्रॉस वोटिंग करके आ गए, और 3 विधायक निर्दलीय थे। यानी BJP की तरफ जो आंकड़ा बन गया वो 34 का आंकड़ा बन गया। 34 विधायक BJP की तरफ चले गए और कांग्रेस के पास में 40 कुल विधायक थे, 40 में से 6 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की, तो यानी 34 विधायक हो गए।
तो कुल मिलाकर के मामला चौंतीस चौंतीस पर अटक गया और मामला टाई हो गया। टाई होने के बाद में यह हुआ कि पर्ची निकाली गई। जब मामला टाई हो जाता है तो पर्ची निकाली जाती है और पर्ची निकली हर्ष महाजन की। हर्ष महाजन की पर्ची निकली और हर्ष महाजन सांसद बन गए। देखिए, पहले जो है वो कांग्रेस के आठ विधायकों से BJP ने संपर्क साधा था, आठ विधायकों से, और आठ विधायकों को अपने पाले में जो है वो BJP लेकर के आ रही थी, लेकिन दो की अंतर्आत्मा दोबारा जा गई और दो वापसी कांग्रेस में तभी लौट गए। छह ही केवल BJP में आ पाए या छह ही BJP के लिए क्रॉस वोटिंग करने के लिए तैयार हो पाए। और छह विधायकों ने जब BJP के लिए क्रॉस वोटिंग की तो मामला फिर टाई पर आ गया। अगर एक विधायक भी और होता तो BJP को कोई टाई पर्ची की जरूरत नहीं होती। यानी एक तरह से विधायकों ने, किस्मत ने, हर चीज ने कांग्रेस को यहां पर एक धोखा दिया और राज्यसभा चुनाव तो BJP वहां पर जीत गई, अभिषेक मनु सिंघवी वहां पर हार गए। लेकिन यह मामला अभिषेक मनु सिंघवी से और यह मामला राज्यसभा चुनाव से आ गया राज्य की सरकार के ऊपर कि राज्य की सरकार बचेगी या राज्य की सरकार भी जाने वाली है। यह मामला यहां पर आकर के खड़ा हो गया और यह मामला जब यहां पर आकर के खड़ा हो गया तो फिर नंबर टटोले जाने लगे और BJP के नेता, BJP के नेता वो पहुंचने लगे विधायक राज्यपाल के पास में। मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं। एएनआई ने सुबह-सुबह जो है वो ट्वीट किया जब जयराम ठाकुर, जयराम ठाकुर जो है वो पहुंचे राज्यपाल से मिलने के लिए। हिमाचल प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर, जो कि पूर्व में BJP के मुख्यमंत्री भी रहे हैं, राज्यपाल से मुलाकात कर हमने अपनी बात रखी है। हमें आशंका है कि वे भाजपा के विधायकों को अपने विधानसभा में सस्पेंड कर सकते हैं। कल कांग्रेस के जिन विधायकों ने भाजपा को वोट दिया है उन्हें नोटिस जारी हुआ है और उन्हें भी विधानसभा में सस्पेंड करने की दिशा में कदम उठाए जा सकते हैं। अब ये BJP जो है सुबह सुबह आठ बजकर के इक्कीस मिनट का ट्वीट है, सुबह सुबह आठ बजे BJP के नेता नहा धो करके वो पहुंच गए राज्यपाल की चौखट पर और राज्यपाल की चौखट पर पहुंच करके उन्होंने कहा कि विधानसभा के अंदर वोटिंग कराई जाए क्योंकि कांग्रेस के पास में बहुमत नहीं है, ये उनकी तरफ से कहा गया और सुबह सुबह ये पहुंच गए। दूसरा ट्वीट आप देखिए, हिमाचल प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने भाजपा विधायक दल के साथ में राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला से मुलाकात की और सदन में वित्तीय बजट के लिए मत विभाजन की मांग की। अब मत विभाजन की मांग जब होती है तो उस स्थिति के अंदर कांग्रेस चाहे भी तो ध्वनि मत से पास नहीं करवा सकती है। ध्वनि मत का मतलब यह होता है कि सारे विधायक दोनों पार्टियों के वहां पर बैठे हुए हैं, निर्दलीय भी बैठे हुए हैं, और वहां से स्पीकर जो है वो कह दे कि आप कांग्रेस के पक्ष में हैं या कांग्रेस के पक्ष में नहीं है, तो ध्वनि मत से मतलब आवाज लगा करके कह दिया जाए कि हम कांग्रेस के साथ में हैं। और ऐसे में स्पीकर के विवेक के ऊपर फैसला होता है कि कौन सी आवाज को कितनी तहरीज देते हैं। कई बार होता यह है संसद में भी इसी तरह से ध्वनि मत से जो है वो प्रयोग किया जाता है, तो फिर उसमें ध्वनि मत जो BJP के पक्ष में चला जाता है। लेकिन अगर, अगर यहां पर मत विभाजन की मांग की जा रही है तो मत विभाजन की मांग में यह है कि फिर वोटिंग होगी, बाकायदा वोटिंग होगी, सभी विधायकों को, चाहे वो BJP के हैं, चाहे कांग्रेस के हैं, चाहे वो निर्दलीय हैं, उनको वोटिंग में हिस्सा लेना होगा और वोटिंग में हिस्सा लेकर के बताना होगा कि कांग्रेस के पक्ष में है या कांग्रेस के खिलाफ है। वोटिंग में फिर नंबर सामने आ जाएंगे और BJP इस बात को कह रही कि नंबर सामने आने चाहिए, नंबर सामने आने चाहिए, और नंबर सामने आएंगे तो और कई विधायक हैं जो BJP के पक्ष में आ जाएंगे, कांग्रेस के खिलाफ हो जाएंगे और कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी। इस बात को जो है वो लोग कह रहे हैं। वहीं भाजपा के एएनआई का दूसरा ट्वीट आप देखिए, सवा नौ बजे आया है। ये है हर्ष महाजन। सिम-, भाजपा नेता हर्ष महाजन ने कहा कि जनता जान चुकी है कि कांग्रेस अपना बहुमत खो चुकी है। ये हर्ष महाजन है जो कि कल राज्यसभा चुनाव जीते हैं। जनता जान चुकी है कि कांग्रेस अपना बहुमत खो चुकी है, अब यहां भाजपा की सरकार बनेगी, कैसे बनती है ये आने वाले समय में पता चलेगा। स्थिति घंटों में बदल जाएगी, आज नहीं तो कल यहां पर भाजपा की सरकार बनेगी। तो ये सारा का सारा खेल जो चलाया गया, ये सारा खेल एक सीट के लिए नहीं था, एक राज्यसभा के लिए नहीं था, एक राज्य की सरकार को अपनी तरफ करने के लिए था। और मैं बार-बार कल इस बात, कल से इस बात को कह रहा हूं कि जो पार्टी एक चंडीगढ़ का मेयर चुनाव जीतने के लिए आठ पार्षदों का खुलेआम इधर से उधर अगर वैध अवैध का जो है वो खेल कर सकती है, और जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लोकतंत्र की हत्या कर दी इन्होंने, तो वो पार्टी 400 सीट जीतने के लिए कैसे दावा कर रही है? जो पार्टी एक सीट जीतने के लिए किस तरह की तिगड़मबाजी कर रही है, जो पार्टी चुनी हुई सरकार को गिराने के लिए, जिस सरकार के पास में अपना खुद का बहुमत है, कोई सहयोगी पार्टी नहीं, कोई निर्दलीय नहीं है, खुद के अपने विधायक हैं, और खुद के अपने विधायकों की पूर्ण बहुमत की सरकार को कैसे गिराने के लिए पूरा खेल चल रहा है, तो वो पार्टी किस हैसियत से, किस गणित से, किस फॉर्मूले से 400 सीटों का दावा कर रही है? जो पार्टी एक एक सीट के लिए जोड़ तोड़ में सारे नियम कायदे, सारी नैतिकता, सब कुछ बहा दे रही है, किसी चीज का कोई वैल्यू नहीं है, किसी चीज का कोई मोल नहीं है, वो पार्टी 400 सीट का कैसे दावा कर रही है और उस पार्टी की 400 सीट कैसे आएंगी, इस बात को जरा समझ लीजिए। या सिर्फ और सिर्फ जो है ये लोगों के बीच में यूं कहें कि ये सिर्फ और सिर्फ लोगों के बीच में एक प्रेशर बनाने वाली बात है कि देखो हम तो 400 सीट जीत रहे हैं। लेकिन क्या जनता इस पूरे खेल को समझ रही है कि एक तरफ तो वो 400 सीट का नावा, नारा दे रहे हैं और एक तरफ चार सीट भी, चार सीट भी जो है वो नैतिकता के हिसाब से नहीं जीत पा रहे हैं। कल उत्तर प्रदेश के अंदर क्या हुआ, जब आठवां विधा-, आठवां उम्मीदवार उनका जीत ही नहीं सकता था, फिर भी आठवें उम्मीदवार को उतार दिया गया और तीसरा उम्मीदवार आसानी से समाजवादी पार्टी का जीत सकता था, समाजवादी पार्टी केवल दो ही जीत पाए। तो ये सब कुछ जो हो रहा है निश्चित तौर पर यह बताने के लिए काफी है कि कैसे BJP इस पूरे खेल को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश कर रही है और BJP इस खेल के जरिए कैसे मात देने की कोशिश कर रही है congress को। और हिमाचल प्रदेश कोई बड़ा राज्य नहीं है, लोकसभा की सीटों के हिसाब से भी कोई बड़ा राज्य नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज समझने वाली और भी है कि क्या केवल और केवल इस खेल के पीछे केवल BJP ही है या congress के अंदर खाने की उठ रही धुआं है जो congress की ही हवा निकालने पर तुली हुई है। हिमाचल प्रदेश को अगर आप देखेंगे, हिमाचल प्रदेश का विधानसभा चुनाव मैंने कवर किया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, और अभी जो चुनाव हुआ है वो भी मैंने कवर किया था। तो हिमाचल प्रदेश की राजनीति वो congress में वीरभद्र के नाम से चलती रही। वीरभद्र के निधन के बाद में प्रतिभा सिंह जो कि उनकी पत्नी है, उनके इर्द गिर्द जो है वो मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की राजनीति घूमने लगी। और प्रतिभा सिंह जो है वो सांसद है और वो चाह रही थी, मंडी से सांसद है वो, लेकिन वो चाह रही थी कि इस बार विक्रमादित्य जो कि उनके बेटे हैं उनको जो सीएम बनाया जाए। लेकिन congress ने यहां पर निर्णय पलट दिया और congress ने कहा कि आप लोग जो है वो congress के बड़े परिवार हैं, आपको सब कुछ मिला है, इस बार एक नए चेहरा, नए चेहरे को लेकर के आते हैं, एक नए नेता को लेकर के आते हैं और sukhvindersinghsukhu उनको लेकर के आया गया। उनको ला करके उनकी चर्चा जरूर थी, पर्ची से नहीं हुआ बल्कि चर्चा थी उनकी। चर्चा के बाद में जो है उनको बनाया गया और उनके नेतृत्व में सरकार चल रही थी। बहुत सादगी प्रिय जो है वो नेता कहे जाते हैं, लेकिन क्या ये सादगी, ये सरलता ही उनकी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई? राजनीति के अंदर जो दावपेच होने हो, चलने होते हैं या दावपेचों का जो सहारा लिया जाता है सरकार बचाने के लिए, सरकार बनाए रखने के लिए, सरकार को आगे बढ़ाने के लिए, क्या वो दावपेच में चूक गए sukhvindersinghsukhu? और इसीलिए जो है अंदर खाने कहीं ना कहीं congress पार्टी के अंदर बगावत ने ही BJP को ये तुल दे दिया कि BJP आ जाएगी खेल में। क्या congress के अंदर खाने से BJP को मैसेज दिया गया कि यहां पर सब कुछ ठीक नहीं है, अगर आप लोगों की एंट्री होती है तो फिर तस्वीर बदल सकती है? तो सवाल यह है कि क्या congress में से एक बड़ा धड़ा अलग होकर के BJP के साथ जाकर के एक नई पार्टी बना करके वहां पर सरकार बनाएगा या फिर हाईकमान सुखविंदर सिंह सुक्खू को हटा करके, सुखविंदर सिंह सुक्खू को हटा करके नए मुख्यमंत्री का चयन कर देता है या विक्रमादित्य को जो है वो मुख्यमंत्री बना देता है या विक्रमादित्य कैंप से, प्रतिभा सिंह के कैंप से किसी और को मुख्यमंत्री बनाया जाता है। तो सवाल ये है। और सुबह-सुबह कांग्रेस पार्टी ने अपने दो बड़े नेताओं को, जिसमें एक बड़े नेता हैं डीके शिवकुमार, कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री, कद्दावर नेता, कांग्रेस के संकट मोचक कहे जाते हैं वो, और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, इन दोनों नेताओं को कांग्रेस ने भेजा है हिमाचल प्रदेश के अंदर। और हिमाचल प्रदेश में दोनों नेता पहुंच करके वहां पर विधायकों से बात करके नया मुख्यमंत्री बनाया जाए या सुखविंदर सिंह सुक्खू को ही आगे चलाया जाए। बताया जा रहा कि 15 विधायक ऐसे हैं 40 में से, 20 के करीब विधायक ऐसे हैं 40 में से जो सुखविंदर सिंह सुक्खू को मुख्यमंत्री नहीं देखना चाहते हैं। तो पार्टी आलाकमान को फैसला लेना है, केंद्रीय नेतृत्व को फैसला लेना है, कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व को फैसला लेना है कि वो सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ में ही आगे जाना चाहते हैं, विधायकों को मनाया जाता है या विधायकों की हिसाब से कोई नया मुख्यमंत्री जो है वहां पर चुन दिया जाता है। लेकिन इसमें सवाल यह भी उठेंगे कि क्या केंद्रीय नेतृत्व का, केंद्रीय आलाकमान कांग्रेस का वो हिमाचल प्रदेश के बागी गुट के सामने झुक गया? ये भी बात चलेगी, ये बात सही भी होगी कि ये कैसे हुआ, क्या कांग्रेस के आलाकमान को इस बारे में खैर खबर ही नहीं थी कि सब कुछ हो रहा है। तो ये सारा खेल है और इस सारे खेल में किस तरह से जो है वो राजनीति हिमाचल प्रदेश की बदल रही है और इस बदलती राजनीति से, हिमाचल प्रदेश की इस बदलती राजनीति से क्या BJP के लिए दरवाजे खुलेंगे या BJP के लिए चांस नहीं है? कांग्रेस जैसे तैसे करके, चाहे मुख्यमंत्री बदलना हो, चाहे किसी कैंप से किसी को मुख्यमंत्री बनाना हो, कांग्रेस तैयार रहेगी और कांग्रेस वहां पर अपनी सरकार को नहीं जाने देगी। यह भी एक अपने आप में पक्ष है। और दूसरा पक्ष यह है कि आंकड़ों के हिसाब से देखें तो छह विधायक जो कि क्रॉस वोटिंग करके गए भी हैं, अगर वो छह विधायक अयोग्य करार कर दिए जाते हैं तो भी कांग्रेस की सरकार को वहां पर दिक्कत नहीं है और बहुमत का आंकड़ा नीचे आ जाएगा और कांग्रेस के पास में अभी भी बहुमत है, बहुमत से दो विधायक ज्यादा ही हैं। तो ऐसे में सवाल यह है कि निर्दलियों की स्थिति क्या होगी? जो निर्दलीय क्या BJP के साथ में इस वक्त में है और जिन्होंने BJP के कैंडिडेट के लिए वोटिंग किया है, क्या वो BJP के साथ ही राज्य की सरकार को बनाने में, बचाए रखने में BJP का साथ देंगे या वो तीन निर्दलीय वो कांग्रेस के साथ आ सकते हैं? तो हिमाचल प्रदेश का आज का जो खेल है वो जारी रहेगा और आज हिमाचल प्रदेश में तय होगा कि वहां पर मत विभाजन होता है, विधानसभा के अंदर वोटिंग की स्थिति बनती है, या कांग्रेस ध्वनि मत से पास करा लेती है, विश्वास मत आता है, या sukhvindersinghsukhu को रखा जाता है, या कांग्रेस किसी और को मुख्यमंत्री बनाती है, या ये सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा और कांग्रेस का एक बड़ा खेमा बगावत करके BJP के अंदर चला जाएगा और BJP की सरकार बन जाएगी। आप बताइए, आप इसको कैसे देखते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।